Hi everyone, Welcome to खानामाद पसंद, मैं काका चोपडा खानामाद पसंद नापका अश्वागत करती हूँ आज की रेसिपी है वह है चेना गुलाब, यह पनीर जलीबी से मिलती जुलती रेसिपी है बट उसे थोड़ी सी ज्यूसी और थोड़ी स्वादा सॉफ्ट है अगर जब भी घर में थोड़ा दूथ फट चाहे यानि कि अगर आदा लिटर दूथ फट गया है और इतना सा चेना बना है तो आपको समझ रहे आता हम क्या करें साधा तरम पर बोजे बनाते हैं और इसको साइड पर कर लेते हैं बट अगर आपकी पास सवा सो ग्राम तक चे बन जाए तो आप इसको इसको इस तरह से मिठाई में भी कर सकते हैं आप इसमें आटे का यूज कर सकते हैं या पर मैदे का इसको कितना बढ़िया टेक्च्च्छर है इसका पिल्कुल जूसी सॉफ्ट अंदर रस से भरा हुआ जादा लाइन ना करते हुए हम चेना गुला यहां पर मैंने वाइट वेनेगर लिया है जो सिंखरिक वेनेगर होता है अगर अगर आपके पास यह ना हो तो आप इसी तरह से दो निमू कर रस निकालने और उसमें सेम आवाउंट में पानी मिला ले और उसके बाद अब इसको दूद को फार सकते हैं तो में यहां पर प अब इसमें थोड़ा थोड़ा यह विनेगर वाला पानी डालेंगे एक साथ नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है ताकि जो छेना तयार हो वो सॉफ्ट बने उससे छेना गुला बहुत ही बढ़िया बनता है अब इसी तरीके से किसी भी चीज के लिए छेन पानी डाल देंगे ताकि इसकी कुकिंग जो है वो रुक जाए और हमी से चान लेंगे उसके लेंगे बाउल चलनी कोई भी कॉटन का कपड़ा या चीज प्लॉट कुछ भी आप यूज कर सकते हैं धान रखे कि कपड़ा हमेशा लाइट कलर का या वाइट कलर का ही लें इस इसको हम इस तरह से ने चोड लेंगे तो यह कि मैं इसको अच्छे से वाश कर लोंगे ताकि इसमें से खटास हो सिर्के की तो भी निकल जाए आपको इसकी कुकिंग लोखने के लिए ठंडा पानी यानि की बरफला पानी डालना है चेहना में जब आप उसे बना रहे हो तो बाद में आप इससे अधारन पानी से दो सकते हैं दो लिया है मैं इससे और अब इससे पानी निकाल लेंगे बहुत जादा नहीं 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 चोड़ेंगे और 10-15 मिनिट के लिए इसको इसी तरह से टांग दोंगे ताकि एक्स्ट्रा जिसमें से पानी निकल निकलना अगर आपको चेना गुलाब ज्यादा मीधा चाहिए तो एक कप पानी डाले और अगर कम मीधा चाहिए तो एक कप प्लस एक चौथाई कप पानी डाले अब हम चीनी को घुलने देंगे तो वह रिखी चीनी पूरी तह से घुल चुकी है अब हम इसके डाल देंगे 2-3 प्लेवर आता है अब चाहिए तो इसमें केसर भी आड़ सकते हैं और इसी के साथ इसमें आड कर देंगे एक चुटकी खाने वाला ओरेंज कलर मैंने हापर यलो और और ओरेंज कलर दोनों आड किये हैं ताके ब्राइट सा कलर आए चेना गुलाब में तो चाशनी लग भग चिपशिपी हो चुकी है इसमें कोई तार नहीं है तो मैं इसमें दो से तीन डॉप लेमन जूस यानि की नियमु का रस डाल दोंगी इससे यह जमेंगी नहीं चाशनी जो है क्रिस्टलाइज नहीं होगी तो इसको हम साइब पर कर देंगे अब हम छेना गुलाब के लिए कर लेंगे तो यहां पर चेना से सारा पानी निकल गया है यह देखे बिलकुल अच्छे से ड्राय हो चुका है और हम इसको बेट कर लेंगे यह देखे तो यहां पर लगभग 110-115 ग्राम के करीब चेना बनकर के रेडी हुआ है अब 100-100-700 ग्राम तक चेना भी यूस कर सकते तो अब हम इससे गुलाब बनाने के तयारी करेंगे तो यह जो चेना है हम इस मिक्सी के जार में डाल देंगे हमें इसका बिलकुल क्रीमी सा पेस्ट बनाना है जिससे कि हम इसको जलेबी की तरह शेप दे सके और बिलकुल जलेबी के बैटर की तरह इसकी हमें तिकनस बनान लुकर बनाने शेली चबचा पानी रोड़े है, कि अबेकिंग युजी दूँच सेफाने इसे खाटमाच पती कि आलटे है दो चुटकी बेकिंग सोडा भी तुच कर सकते हैं अब हमें चेक कर लेंगे, भी हमें अब यह काफी थेक्छेल अब बैटर की तरह है तो हमें इसको जलेबी का बैटर की तरह बनाना है तो इसमें दो बड़े चममच पानी में और एड कर रही हूं तो इसको एक बार फिर से चला लेंगे इसे चेक कर लेंगे तो यह दिखिए कुछ इस तरह का बैटर होना चाहिए आप देख सकते हैं इसमें कोई भी लंप्स नहीं है तो विल इस तरह के आइसिंग बैग्स आराम से मार्केट मिल जाते हैं अगर आपके आपका सा औरेंज कलर आजाए जाए जो चेना गुलाब है उन पर तो इस पर कुछ ट्रॉप्स हम पानी की डालेंगे इसको एक बार फिर से चला लेंगे इसे चेक कर लेंगे तो यह दिखिए बह आप मेरे चानल पर वीडियो देख सकते हैं कि मैंने किस तरह से आइसिंग बैग बनाना से खाया है उसका लेंक मैं उपर यहां पर आई बटन में भी डाल दूंगी और साथ ही रिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा उसमें आपको यह नोजल बनाने का तरीका भी मिल जाएगा यह देखी मैं यहां पर यह वला स्टार नोजल जो कि विल टन का 2D नोजल है यह यह यूज कर रही हो आप नॉर्मल तरीके से भी बना सकते हैं बिल्कुल सिंपल इसी तरह से पाइपिंग बैग को कट करके तो मैंने यहां पर पाइपिंग बैग में नोजल डाल दिया है औ अगर घर में दूद फट जाए और आप सोच रहे हो कि उसका क्या करें तो आप पटे हुए दूद से भी यह चेना गुलाब बना सकते हैं तो इसको बन कर लेंगे उसको यहां रबर लगा करके सील कर लें कि कुछ इस तरह से पाके बैटर पीशे से बाहर नहीं आएगा तो इस तरह बीच में से खाली रखेंगे तो ज्यादा बढ़िया है कि खुद बखुद फूल जाएंगे तुम आपको पास से दिखाते हो तो इस तरह से सर्कल्स बनाएंगे बस आपको राउंस बनाने हैं यह खुद बखुद शेप ले लेंगे अगर आप बीच से बंद कर द लगेंगे कितने सुन्दर दिख रहे हैं बस आपको सर्कल्स बनाते जाना है और चेना गुलाब खुद बखुद रेडी हो जाएंगे क्योंकि इसमें बेकिंग पाउडर डला हुआ है तो यह फूल जाते हैं और देखने में और भी सुन्दर लगते हैं जो हमने पहले डाल कितने अच्छे और यमी दिख रहे हैं दिरे दिरे इन पर गोल्डन गलर आ जाएगा बीच बीच पे पलट पलट इनको हम सेख लेंगे तो आप भी आटे और चेने से बनी हुई इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीजेगा और अगर आप मैदे से बनाएंगे तो यकीन मान तो इससे 25 तक छेना गुलाब बना करके आप रेडी कर सकते हैं तो यह दिखिए इन पर बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है और अच्छे से फ्राइब हो चुके हैं तो अब हम इनने निकाल लेंगे तो यह दिखिए सभी छेना गुलाब कितने अच्छे से फ्राइब हो गए है अब हम इनको चाषणी में डाल देगे देखते ही देखते ही यह सारी चाष्णी एब्सॉब कर लेंगे उनको इस तरह से चाष्णी में डिप कर देंगे चाष्णी गुंगुनी से थोड़ी सी ज़्यादा तेज गरम होनी चाहिए अगर आप बिल्कुल सौफ चैना गुलाब खाना चाहते हैं तो आप चाष्णी को तो थोड़ा ज़्यादा गरम कर लें अदर्वाइस इस तरह से गुन-गुनी सी चाष्णी में ने 2-3 मिनट के लिए छोड़ दें तो यह देखिए मैंने ने चाष्णी में डाल दिया है और आप पांच मिनट के लिए इसी तरह चाष्णी में रहने देंगे तो चैना गु अधर पिस्ता से गर्णिश कर लेंगे बहुत ही यमी देख रहे हैं तो आपको एक पीस इसका कट करके दिखाते हो तो यह देखिए कितना जूसी है किस तरह से रस से भरा हुआ है देखने से पता लगा होगा आपको यह देखिए इसको कट कर लेंगे तो अब इसका अंदर से रस भरा टेक्स्चर देख सकते हैं यह देखिए किस तरह से रस से भरा हुआ है तो आप भी चैना गुलाब की रसिपी जरूर ट्राइ कीजिएगा बहुत ही सौफ्ट नरम मुलायम मुं में खुल जाने वाली अगर आपको मेरी रसिपी पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें अपनों का खयाल रखें अपनी सेहत का खयाल रखें थैंक यू बाबाई टेक केर स्टे ट्यून बाई